रोजाना यूपी चुनाव का अपडेट जानने के लिए clean news UP को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए जानते हैं आज की दस बड़ी खबरों को। वाराणसी में आज अलग अंदाज में दिखी प्रियंका गांधी, महिला कांस्टेबल को लगाया गले। कांग्रेस की राष्ट्रीय महासचिव और उत्तर प्रदेश की प्रभारी प्रियंका गांधी रविवार को वाराणसी दौरे पर हैं। वाराणसी दौरे के दौरान प्रियंका गांधी का अलग अंदाज देखने को मिला। वाराणसी एयरपोर्ट से काशी विश्वनाथ मंदिर जाते वक्त प्रियंका गांधी ने काफिला रोककर सड़क पर युवा कार्यकर्ताओं से हालचाल जाना, तो दूसरी तरह उनकी सुरक्षा में लगे महिला कांस्टेबल को गले लगाकर लोगों को हैरत में डाल दिया। दरअसल प्रियंका गांधी kisan न्याय रैली को संबोधित करने के लिए वाराणसी आई थी। रैली में शामिल होने के लिए पहले प्रियंका गांधी ने काशी विश्वनाथ मंदिर और कुष्मांडा के दरबार में मत्था टेका। कुष्मांडा मंदिर में दर्शन पूजन के बाद मंदिर परिक्रमा के दौरान व्यवस्था में लगी महिला कांस्टेबल को रुककर गले लगाया। लखीमपुर खीरी हिंसा मामले में मंत्री पुत्र आशीष मिश्रा की कस्टडी रिमांड पर आज होगी सुनवाई। लखीमपुर खीरी हिंसा के आरोपी आशीष मिश्रा की कस्टडी को लेकर आज कोर्ट में सुनवाई होगी, जहां इस मामले की जांच कर रही एस I T आशीष मिश्रा को रिमांड में लेने की कोशिश करेगी। फिलहाल आशीष मिश्रा को चौदह दिन की न्यायिक हिरासत में रखा गया है। शनिवार को आशीष मिश्रा को रात साढ़े बारह बजे ड्यूटी मजिस्ट्रेट के समक्ष पेश किया गया था। एस I T पूछताछ के लिए तीन दिन की न्यायिक हिरासत की मांग कर रही थी, लेकिन आशीष मिश्रा के वकीलों ने इसका विरोध किया। आशीष मिश्रा पर प्रदर्शनकारी किसानों को गाड़ी से कुचलने का आरोप है। यूपी विधानसभा का विशेष सत्र अठारह अक्टूबर को राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद का भी होगा संबोधन। स्वतंत्रता के पचहत्तरवें साल में मनाए जा रहे आजादी के अमृत महोत्सव के तहत अठारह अक्टूबर को उत्तर प्रदेश विधानमंडल का विशेष सत्र आयोजित होगा। सूत्रों के मुताबिक राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद इस विशेष सत्र को संबोधित करेंगे। वहीं विशेष सत्र को लेकर राज्यपाल आनंदीबेन पटेल ने अपनी सहमति दे दी है। दरअसल पिछले दिनों राष्ट्रपति ने अपने दौरे के दौरान विधानसभा देखने की इच्छा जाहिर की थी। इस दौरान विशेष अवसर पर योगी सरकार कुछ खास राजनीतिज्ञों को आमंत्रित करने की तैयारी कर रही है। रविवार को कैबिनेट बाई सर्कुलेशन इस विशेष सत्र को बुलाने के संबंध में संसदीय कार्य विभाग के प्रस्ताव को मंजूरी दी गई है। विधानसभा चुनाव की सरगर्मी के बीच योगी सरकार अमृत महोत्सव को भी अहमियत दे रही है। सपा सुप्रीमो Akhilesh Yadav ने सरकार को कोसा, ये नाम और रंग बदलने वाले लोग हैं। सपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष Akhilesh Yadav सहारनपुर में प्रदेश सरकार पर जमकर बरसे। उन्होंने जनसभा को संबोधित करते हुए प्रदेश सरकार पर निशाना साधा है और कहा कि ये नाम और रंग बदलने वाले लोग हैं, नाम बदलकर इतिहास बदलना चाहते हैं। अखिलेश ने कहा कि भाजपा का सफाया करने के लिए जनता तैयार है। कोरोना काल में लोगों के शव बहते दिखे, लोगों को वक्त पर दवा नहीं मिली। दरअसल Akhilesh Yadav स्वर्गीय चौधरी यशपाल की सौवीं जयंती के उपलक्ष्य में आयोजित श्रद्धांजलि कार्यक्रम में सहारनपुर आए थे।
लखीमपुर खीरी में आशीष की जगह अतीक आरोपी होता तो योगी सरकार बुलडोजर चलवाती, ओवैसी। ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के राष्ट्रीय अध्यक्ष व हैदराबाद के सांसद असदुद्दीन ओवैसी ने kisan इंटर कॉलेज में आयोजित शोषित वंचित सम्मेलन में भाजपा के खिलाफ खूब भड़ास निकाली। इस दौरान उन्होंने लखीमपुर खीरी हिंसा मामले में केंद्रीय मंत्री की चर्चा करते हुए कहा कि अजय मिश्रा उच्च जाति के हैं, चुनाव नजदीक है और उन्हें उच्च जाति के वोट नहीं मिलेंगे। अगर आशीष की जगह उनका नाम अतीक होता तो क्या वे उनके घर पर बुलडोजर नहीं चलाते? ओवैसी का ये बयान समाचार एजेंसी ए एन आई ने अपने ट्विटर हैंडल पर जारी किया है। प्रियंका पॉलिटिक्स के चलते क्या राजनीतिक दलों को बदलनी पड़ेगी अपनी रणनीति? उत्तर प्रदेश में अगले साल होने वाले विधानसभा चुनाव की तैयारियां शुरू हो गई हैं। कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी ने उत्तर प्रदेश में अपनी सियासी जमीन को वापस पाने के लिए योगी सरकार के खिलाफ सड़क से लेकर सोशल मीडिया और जनसभाओं में तक मोर्चा खोल दिया है। प्रियंका की बढ़ती सक्रियता से योगी सरकार परेशान भले ही दिख रही है, लेकिन विपक्षी दल भी कम हलकान नहीं है। राजनीतिक विशेषज्ञ मानते हैं कि उत्तर प्रदेश की राजनीति में कांग्रेस तीस साल से ज्यादा समय से सत्ता से बाहर है। दो हज़ार बाईस का लक्ष्य हासिल करने के लिए प्रियंका गांधी ने पुराने चेहरों को साइडलाइन कर अपनी पसंद की टीम तैयार की और उसके बाद bjp के खिलाफ मोर्चा खोल दिया। सूबे के तमाम मुद्दों पर प्रियंका गांधी सरकार पर हमलावर हैं। कांग्रेस की यह सक्रियता bjp से ज्यादा सपा और बसपा के लिए बेचैनी लेकर आई है। मिशन दो हज़ार बाईस को लेकर मेरठ में कांग्रेस से टिकट लेने को किए गए आवेदन, अभी दो दिन और मिलेगा मौका। मेरठ जिले के सभी सात विधानसभा सीटों के लिए आवेदन करने की अंतिम तिथि रविवार थी, जिसके तहत कांग्रेस के दावेदारों के नाम सार्वजनिक किए गए हैं। इनके नाम फिलहाल प्रदेश मुख्यालय भेजे जाएंगे। हालांकि दो दिन बैंक के अवकाश होने की वजह से शुल्क नहीं जमा हो सका, इसके लिए प्रदेश नेतृत्व में से दो दिन का अतिरिक्त समय लिया गया है। सोमवार व मंगलवार को भी आवेदन किए जाएंगे। शहरी क्षेत्र की तीन विधानसभा सीट के आवेदन महानगर अध्यक्ष जाहिद अंसारी व ग्रामीण क्षेत्र की चार सीटों के आवेदन पत्र जिला अध्यक्ष अवनीश काजला ने प्राप्त किए। विधानसभा चुनाव दो हज़ार बाईस में समाजवादी पार्टी ने संगठन की मजबूती को कई प्रकोष्ठों का किया है विस्तार। आगामी विधानसभा चुनाव दो हज़ार बाईस को लेकर समाजवादी पार्टी ने कमर कस ली है। मैदान में जीत हासिल करने के लिए संगठन को और मजबूत बनाया जा रहा है। समाजवादी छात्र सभा और महानगर चिकित्सा प्रकोष्ठ का विस्तार किया है। जिला अध्यक्ष, महासचिव, सचिव, कोषाध्यक्ष के साथ ही कार्यकारिणी की घोषणा की गई है। सभी कार्यकर्ताओं को निर्देशित किया गया है कि वे गांव-गांव, गली-गली का दौरा कर लोगों को पार्टी की नीतियों से अवगत कराएं। वहीं समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष एवं पूर्व मुख्यमंत्री Akhilesh Yadav बारह अक्टूबर को कानपुर के जाजमऊ गंगा तट से विजय रथ यात्रा निकालेंगे और घाटमपुर जाएंगे, वहां से हमीरपुर पहुंचेंगे, जिसके बाद तेरह अक्टूबर को हमीरपुर से जालौन होकर यात्रा कानपुर देहात पहुंचेगी।
सीएम Yogi Adityanath ने सांसदों व विधायकों को दिया विधानसभा चुनाव जीत का मंत्र, बोले जन विश्वास हमारी पूंजी है। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री Yogi Adityanath ने सांसदों और विधायकों को सरकारी योजनाओं के लाभार्थियों के घर घर जाने का लक्ष्य दिया है। सीएम yogi ने कहा कि बीते साढ़े चार वर्षों में वंचित तबका सरकार की नीतियों के केंद्र में रहा है। बाढ़ हो या कोरोना, लोगों को लगा कि भाजपा सरकार और पार्टी कार्यकर्ता उनके परिवार का हिस्सा है। लोगों के मन में शासन के प्रति एक विश्वास का सर्जन हुआ है। हर तबका उत्साहित है। यही उत्साह और विश्वास हमारी पूंजी है। सरकार की कोशिशों से करोड़ों लोगों के जीवन में बदलाव आया है। हमें उन तक अपनी पहुंच बनानी होगी। उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव जैसे जैसे नजदीक आ रहा है, वैसे वैसे सभी राजनीतिक दल समीकरण साधने में जुटे हैं। इसी बीच हमने यूपी विधानसभा चुनाव का ताजा ओपिनियन पोल जानने की कोशिश की है। ए बी पी के अनुसार चौंकाने वाले आंकड़े सामने आ रहे हैं। ए बी पी सी voter के अनुसार ऐसा माना जा रहा है कि अब की बार अखिलेश की सरकार उभर कर सामने आ सकती है। बात करते हैं किसके हिस्से में कितने वोट आ रहे हैं, जबकि समाजवादी पार्टी के हिस्से में आ रहे हैं दो सौ बीस सीटें, bjp की खाते में मिल रही हैं एक सौ पैंतीस सीटें। वहीं बात करें बहुजन समाज पार्टी की तो बहुजन समाज पार्टी के खाते में आ रही हैं तीस विधानसभा सीटें। कांग्रेस को यहां पर मिल रही हैं अठारह विधानसभा सीटें।
तो ये थी आज के दस सबसे बड़ी और महत्वपूर्ण खबरें। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक और शेयर नहीं किया है तो ज़रूर कर दें। इससे हमें आपके लिए वीडियो बनाने में मोटिवेशन मिलता है। और आप न्यूज़ को कहां से देख रहे हैं हमें कमेंट के माध्यम से बताना ना भूलें।